हाय, आज हम बनाएँगे पालक आलू का सब्ज़ी, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में और बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएँगे। तो ये मैंने आलू को उबलने के लिए चढ़ा दिया है। अब मैं इसमें कढ़ाई में सरसों तेल और मेथी दाना डालूँगी। उसके बाद इसमें प्याज डालेंगे और इन्हें अच्छे से भून लेंगे। जब ये भुन जाएगा तब इसमें हम टमाटर डालेंगे। पालक आलू की सब्ज़ी वैसे भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती खाने में। तो ये हमारा है टमाटर, अदरक, हरी मिर्च और लहसुन। हरी सॉरी, कच्ची लहसुन था तो उसी को मैंने डाला है सब्ज़ी में। उसका sabjitesty लगता है खाने में। उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी में। तो मैंने इन सभी को डाल दिया। अब इन सबको अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें मैं हल्दी, नमक हल्दी डालेंगे, नमक डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, इसके बाद लाल मिर्च डालेंगे। ज़्यादा ज़्यादा मसाला नहीं डालना है, बिल्कुल कम कम डालना है, नहीं तो बहुत अच्छा उतना टेस्ट नहीं आएगा सब्ज़ी में, तो कम कम डालना है बिल्कुल। उसके बाद इन सभी को अच्छे से भुनने के बाद मैंने जो पालक को काट के रखा था, अब उसको अच्छे से साफ़ भी कर लेना है, तो उसमें हम डाल देंगे। तो ये हमने गरम मसाला भी डाल दिया। अब इसमें हम वो पालक डाल देंगे। आलू हम लास्ट में डालेंगे। तो ये मैंने पालक डाल दिए हैं। ये पालक मेरा आधा किलो है। अब इसे भी अच्छे से भून लेंगे और इसे ढक के छोड़ देंगे और पानी नहीं डालेंगे क्योंकि पानी पालक से खुद ही निकलता है। तो हम ढक के रख देंगे और ये देखो आप, खुद ही पानी निकला और वो गल भी गया अच्छे से पालक। जब ये अच्छे से थोड़ा और सूख जाएगा तब हम इसमें आलू डालेंगे। आप चाहो तो इसका सूखा सब्जी भी खा सकते हो और गीला भी। तो मुझे तो सूखा पसंद है तो मैंने इसे सूखा बनाया है। तो मैंने आलू इसमें अब डाल दिया। अब इन सभी को ढक के थोड़ा और पकाएंगे। और धनिया पत्ता मैं नहीं डालती क्योंकि मुझे उतना पसंद नहीं है। आप चाहो तो डाल सकते हो धनिया पत्ता।
अब इसे भी थोड़ा और भूनेंगे। अब भूनने के बाद फिर हमारा सब्ज़ी तैयार हो जाएगा। आलू पालक का झटपट बन जाने वाला बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी है ये। और प्रोटीन भी इसमें बहुत ज़्यादा है। तो घर का सिंपल और स्वादिष्ट खाना खाना है अगर आपको तो इसी चैनल पे है। यहाँ पे आपको सिंपल भी और स्वादिष्ट खाना भी मिलेगा। ना ज़्यादा ऑयल और ना ज़्यादा मसाला मिलेगा आपको खाने में। देख सकते हैं सब्ज़ी कितना टेस्टी लग रहा है आलू पालक का।